From the very first day उनको छह करोड़ रुपए का प्रॉफिट हो जाता है। तो मैं तो वही जानना चाहता हूं कि वो कौन सी ऐसी जेब है जहां से आप पैसा लगा रहे हैं। जब मैं बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाता हूं ना, तो उस प्रॉफिट को अपने बिजनेस में री इन्वेस्ट करता हूं और दो वर्ष के समय में लगभग दो करोड़ रुपए और खर्च हो जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आपने आज लिखा हुआ देखा है steel king lakshmi niwas mittal. आप जानते हैं कि lakshmi niwas mittal steel king है और lakshmi niwas mittal steel king है, ये बात तो आप जानते हैं, पर इनकी सफलता के पीछे की कहानी क्या है, आइए इस बात को समझ लेते हैं। एक बार lakshmi niwas mittal जी से इंटरव्यू में एक इंटरव्यूअर ने पूछा कि सर, steel इंडस्ट्री में तो बहुत सालों से बहुत सारे लोग हैं, लेकिन आप इस इंडस्ट्री के किंग कैसे बन गए, इसका कुछ सीक्रेट हमारे साथ शेयर करें। तो lakshmi niwas mittal जी ने बड़े मुस्कुरा के एक बात कही कि मैं आपको अपने जीवन का ना सबसे महत्वपूर्ण सूत्र है वो आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे मैं steel king बना। lakshmi niwas mittal जी ने कहा कि मैंने अपनी लाइफ में जब पहली बार steel इंडस्ट्री लगाई तो steel इंडस्ट्री लगाने के लिए दस करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आया। मतलब मैं एक इंडस्ट्री लगाता हूं तो दस करोड़ का इन्वेस्टमेंट आता है और दो वर्ष का समय लगता है उस इंडस्ट्री को बनाकर तैयार करने में, और दो वर्ष के समय में लगभग दो करोड़ रुपए और खर्च हो जाते हैं सेटअप करते समय, स्टाफ से लेकर मशीनरी से लेकर, जो दो साल की समय अवधि में एक्स्ट्रा खर्चा हुआ है वो दो करोड़ रुपए और हो जाता है। मतलब बारह करोड़ रुपए खर्च करके मैं एक इंडस्ट्री का सेटअप बनाकर तैयार करता हूँ। फिर मैं उस इंडस्ट्री को चलाता हूँ एक साल, दो साल, तीन साल, तीसरे साल से या दूसरे साल से वो इंडस्ट्री जो है प्रॉफिट में आना शुरू हो जाती है। मतलब no profit no loss, break even को एक से डेढ़ साल में कवर कर लेती है और उसके बाद मुझे प्रॉफिट देना शुरू कर देती है। जब मैं बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाता हूँ ना, तो उस प्रॉफिट को अपने बिजनेस में री इन्वेस्ट करता हूँ। दोस्तों, हम में से अट्ठानवे परसेंट लोग बिजनेस में से अपने प्रॉफिट को अपने घर ले जाते हैं और जब घाटा होता है तो हमेशा कहते हैं कि पैसा घर से आ रहा है या मैं जेब से पैसा लगा रहा हूँ। तो मैं तो वही जानना चाहता हूँ कि वो कौन सी ऐसी जेब है जहाँ से आप पैसा लगा रहे हैं। तो lakshmi niwas mittal जी ने क्या कहा कि बारह करोड़ रुपए और तीन साल का इन्वेस्टमेंट करने के बाद मैं एक फैक्ट्री सेटअप को चलाता हूं और लगातार जो पैसे कमाता हूं उसको इन्वेस्ट करता रहता हूं। लेकिन उसके बाद एक्सपेंशन के लिए मैं कोई दूसरी फैक्ट्री नहीं खोलता, फिर दोबारा दस करोड़ का इन्वेस्टमेंट नहीं करता, फिर दोबारा तीन साल का इन्वेस्टमेंट नहीं करता, फिर दोबारा दो करोड़ रुपए उसको ऑपरेट करने में दो साल के लिए इन्वेस्ट नहीं करता, फिर दोबारा एक से दो साल का इंतजार नहीं करता। मैं क्या करता हूं, मैं अपनी टीम को कहता हूं जाओ और सर्च करो कि पूरी इंडिया में कहां कहां पर steel इंडस्ट्री है जो घाटे में चल रही है, और उसकी रिपोर्ट लाकर मुझे दो कि उस इंडस्ट्री की प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या है, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर वहां लगा हुआ है, कितना बड़ा सेटअप वहां पर लगा हुआ है और कितने साल से वो कंपनी घाटे में है। तो उनकी टीम जाती है, सर्वे करती है और सभी घाटे वाली कंपनियों के बारे में जानकारी दे देती है। अब वो पता करते हैं कौन सी इंडस्ट्री अपने आप को बेचने के लिए तैयार है घाटे में। तो lakshmi niwas mittal ने कहा कि जब मुझे पता लगता है कि ए इंडस्ट्री लॉस में चल रही है और उसमें लगभग 10 करोड़ प्लस 2 करोड़ प्लस और इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है, लगभग 15 करोड़ का इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है, तो मैं उसके डायरेक्टर से मीटिंग करता हूँ और बात करता हूँ कि बताइए आप इस घाटे वाली इंडस्ट्री को कितने में बेचना चाहेंगे। तो वो मुझे पहले ही कहते हैं कि मुझे 6 करोड़ रुपए दे दें तो मैं पूरा का पूरा इंडस्ट्री सेटअप आपको दे दूंगा। तो lakshmi niwas mittal जी 6 करोड़ रुपए में उस लॉस की इंडस्ट्री को खरीद लेते हैं। अब आप सोचेंगे कि lakshmi niwas mittal जी लॉस की इंडस्ट्री क्यों खरीद लेते हैं, तो आइए चलिए इस बात को भी थोड़ा सा यहाँ क्लियर करते हैं। उन्होंने कहा था कि मैं एक नया सेटअप लगाता हूँ तो 10 करोड़ का इन्वेस्टमेंट आता है, 2 साल का समय लगता है, 2 करोड़ का एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट और आता है, 12 करोड़ रुपए में इन्वेस्ट इंडस्ट्री तैयार होती है। और जैसे ही वो किसी लॉस वाली इंडस्ट्री को 6 करोड़ रुपए में खरीदते हैं तो पहले ही दिन, from the very first day, उनको 6 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हो जाता है, investment of the infrastructure setup of the business. और 1 से 3 साल का समय जो उनको बिजनेस सेटअप में लगता वो भी उनको प्रॉफिट हो जाता। और मैंने कहा था कि 2 साल में उनके 2 करोड़ रुपए खर्च हो गए, मतलब 1 से 3 करोड़ रुपए जो उनके अगले 3 साल में खर्च होते वो भी उनको बच जाते हैं। मतलब 6 करोड़ का प्रॉफिट प्लस 3 करोड़ रुपए का समय का मूल्य, 9 करोड़ रुपए का प्रॉफिट होता है। और वो सिंगल टाइम में सबसे पहला जो काम करते हैं ना, उस फैक्ट्री सेटअप का administrative staff plus management staff, इन सबको वहां से हटा देते हैं और यहां पर नया स्टाफ रिक्रूट करते हैं जो ज़्यादा कैपेबल हो, जिनके अंदर ज़्यादा ऊर्जा हो, ज़्यादा काम करने की क्षमता हो, ज़्यादा आगे बढ़ने के लिए वो हमेशा तैयार रहते हों। नए स्टाफ को रिक्रूट करते हैं, पुराने स्टाफ को जो ट्रेंड हो सकता है उनको ट्रेंड कर सक करते हैं और जो ट्रेंड नहीं हो सकता उसको वहाँ से हटाते हैं और पूरी की पूरी लेबर टीम के साथ उस फैक्ट्री का पुनर्निर्माण करके वहाँ पर सेटअप तैयार करते हैं और उसको अगले 1 साल के अंदर उसको प्रॉफिट पर लेकर आते हैं। अगले 1 साल के अंदर, मतलब 2 साल का समय यहाँ पर और बचा लेते हैं। उन्होंने एक बात और कही कि मैं ऐसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मेरा सबसे पहला बहुमूल्य काम क्या है, अपने जीवन का समय बचाना। अगर मैं 100 इंडस्ट्री लगाना चाहता हूँ और एक इंडस्ट्री को लगाने में 3 वर्ष का समय लगता है तो 300 वर्ष की तो मुझे उम्र चाहिए अपने टारगेट को पूरा करने की। मैं हर साल कई ऐसे घाटे वाले इंडस्ट्रियों को खरीदता हूँ और उनमें से सारा management staff, decision making staff, administrative staff और सीनियर स्टाफ रिमूव करके वहाँ से हटा के नया स्टाफ वहाँ अपॉइंट करता हूँ। यहाँ से एक बात समझने वाली और है। फिर lakshmi niwas mittal जी से किसी और ने पूछा कि सर जब आप ऐसा करते हैं तो ये तो जो बिजनेस का सीक्रेट है वो आपने सबको बता दिया, अब तो बहुत सारे कुछ टाइम में आपसे आगे निकल जाएंगे लोग और steel king बन जाएंगे। तो lakshmi niwas mittal जी ने कहा ये सीक्रेट तो मैं पहले दिन से शेयर करता आ रहा हूँ।
हर व्यक्ति बातों को जानता है, समझता है, लेकिन उस पर अमल नहीं करता। और यही प्रॉब्लम बिजनेस ओनर के साथ होती है। उसमें से जितनी भी बातें उनको बताई जाती है ना, उनको लगता है ये तो मुझे पता है, ये तो मैं जानता हूँ, मार्केटिंग कैसे करनी है, प्रमोशन कैसे करनी है, ब्रांडिंग कैसे करनी है, एक्सपेंशन कैसे करना है, टीम की ट्रेनिंग कैसे करनी है, प्रोडक्ट को लॉन्च कैसे करना है, प्रोडक्ट में आर एन डी कैसे करनी है, प्रोडक्ट की ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ कैसे डिसाइड करनी है, मार्केट में उसको सेल करते समय कॉम्पिटिटर को कैसे स्टडी करना है। कहता है ये तो सब मुझे पता है, पर जब करने की बात आती है तो वो पुराने मैनेजमेंट स्टाफ की तरह कोई परफॉर्म नहीं कर पाते और उनकी कंपनी हमेशा लॉस में रह जाती है या ब्रेक इवन पर आ जाती है या वो बहुत नॉमिनल प्रॉफिट कमा पाती है। तो lakshmi niwas mittal जी की एक बात यहाँ पर जो समझने वाली है, अगर इस बात को आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करते हैं तो आप बहुत आसानी से अपने बिजनेस को बहुत तेज़ी से डेवलप कर सकते हैं। आपको करना क्या है, अपने बिजनेस में जितना भी आप काम करते हैं, जितना भी टर्नओवर करते हैं, उसमें एक होती है आपकी कॉस्ट, एक होता है आपका प्रॉफिट। फॉर एग्जाम्पल आपकी 10 करोड़ की टर्नओवर है, आपकी कॉस्ट 8 करोड़ की है, तो आपका प्रॉफिट 2 करोड़ का है। अब ये 2 करोड़ का जो प्रॉफिट है ना, इसका 80% आप री इन्वेस्ट करें बिजनेस में। जब आप इसको री इन्वेस्ट करेंगे तो अगले कुछ ही वर्षों में आपके पास इतना पैसा होगा कि एक नई इंडस्ट्री लगा सकते हैं। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, अनुभव बढ़ने के साथ साथ यदि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, नंबर ऑफ एम्प्लॉय, आपका सेटअप, आपका प्रोडक्शन, आपका सेल्स वॉल्यूम, आपका टर्नओवर, ये सब कुछ समान अनुपात में नहीं बढ़ रहा है तो वास्तविकता में आप घट रहे हैं। इसीलिए ज़रूरत है बिजनेस के सिस्टम को समझने की। और आप लोगों के लिए पूरी सीरीज दी हुई है बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी, वो सीरीज आप इस यूट्यूब चैनल पर ज़रूर देखें। सेल्स से रिलेटेड, मार्केटिंग से रिलेटेड, प्रमोशन से रिलेटेड, ब्रांडिंग से रिलेटेड, एक्सपेंशन से रिलेटेड, फ्रेंचाइजी से रिलेटेड, डीलरशिप से रिलेटेड, कैसे हमें काम करना है, वो सारी इंफॉर्मेशन इस चैनल पर दी हुई है। बस ज़रूरत है उन चीज़ों को समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। अब आपको करना क्या है, आपको अपनी टर्नओवर का जो भी आपको प्रॉफिट रिसीव होता है उसका 80% आपको री इन्वेस्ट करना है। अब आप सोचेंगे कि 20% में तो मेरे पर्सनल खर्चे पूरे नहीं होते, तो आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए। ध्यान रखिएगा, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आपका मैक्सिमम पेड स्टाफ जितनी वैल्यू का है उसमें 20% और ऐड कर लो, इतनी आपकी वैल्यू है। उदाहरण के लिए बताता हूँ, मान लीजिए आपके पास एक पचास हज़ार रुपये का एम्प्लॉई है जिसको आप पर मंथ पचास हज़ार पे करते हैं, तो पचास हज़ार का बीस परसेंट मतलब दस हज़ार, तो आपकी सैलरी साठ हज़ार होनी चाहिए। लेकिन दुर्भाग्यवश एक व्यापारी को लगता है कि मेरी सैलरी तो एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख या उतनी होनी चाहिए जितना मेरा प्रॉफिट है। दोस्तों, आपका जो प्रॉफिट है वो केवल आपके काम करने से नहीं है, आपकी इन्वेस्टमेंट का भी है, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर का भी है, आपके सेटअप का भी है, आपकी टीम का भी है। इसीलिए ज़रूरत है ये डिसाइड करने की कैसे आप अपनी सैलरी बढ़ाएंगे। उसके लिए ज़रूरत है अपनी टीम को डेवलप करने की। नंबर ऑफ टीम में स्टाफ डेवलप करें। जब स्टाफ डेवलप होगा तो ज़रूरत पड़ेगी जगह की, जगह की ज़रूरत पड़ेगी तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा तो प्रोडक्शन डेवलपमेंट होगा, सेल्स डेवलपमेंट होगा, मार्केटिंग डेवलपमेंट होगा, ओवरऑल बिजनेस की ग्रोथ होगी। इसीलिए बिजनेस के सारे आयाम पर काम करने की ज़रूरत है। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो वो प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्योंकि बहुत सारी बिजनेस वीडियोस हम आपको बना कर देते हैं पर आप उस पर अमल करते हैं या नहीं करते इसके बारे में पता नहीं चलता। आपके मन का जो भी प्रश्न है वो कमेंट बॉक्स में लिख दें। आने वाली वीडियोस उन्हीं विषयों पर होगी जो सवाल आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।